Hello good morning and welcome back friends, आप देख रहे हैं Pacer Education YouTube channel. आज की इस वीडियो में बात करेंगे 4 जून से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs बनती हैं सारे इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे। साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सो पूरे लेसन को ध्यान से और लास्ट तक आप जरूर देखिएगा। इसकी पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में से। देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे जो लास्ट वीडियो की क्विज थी आपके लिए। क्वेश्चन था कि बीते दिनों जारी क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 के 12वें संस्करण में कौन सा भारतीय संस्थान शामिल था। तो यहाँ पर देखिएगा इनमें से जो आईआईटी बॉम्बे है ये इस लिस्ट में शामिल था, ठीक है, जो ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से, ठीक है। तो आपका करेक्ट आंसर था आईआईटी बॉम्बे। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पर आज की current affairs की। पहला अपडेट आपके सामने है टीएचई, जिसका फुल फॉर्म है Time Higher Education Asia University ranking 2022 के संबंध में कौन सा कथन सही है। यहाँ पर बात हो रही है Time Higher Education Asia University ranking 2022 की, जो कि हाल ही में जारी की गई है। देखिएगा इस संदर्भ में जो पहला ऑप्शन है वो बोल रहा है कि 2022 की जो रैंकिंग है इसमें 71 भारतीय संस्थानों ने रैंकिंग में जगह बनाई है। बिल्कुल सही आंसर है पहला आपका। यहाँ पर इस बार जो भारत है इसमें भारत की जो 71 यूनिवर्सिटीज़ हैं, संस्थान हैं, उन्होंने इस लिस्ट में मतलब कि जगह बनाई है। दूसरा ऑप्शन बोल रहा है कि शीर्ष 50 में एकमात्र भारतीय संस्थान जो है इसमें शामिल है, और वो कौन सा है, भारतीय विज्ञान संस्थान, जिसको आईआईएससी बेंगलुरु आप कहते हैं। तो आईआईएससी बेंगलुरु जो है एकमात्र भारतीय संस्थान है जो इसमें टॉप 50 के अंदर शामिल हुआ है। तो यह अभी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। टोटल कितने हुए हैं, 71 हुए हैं, जिसमें से शीर्ष 50 की अगर बात करते हैं टॉप 50 की, तो एकमात्र आईआईएससी बेंगलोर इसमें शामिल हुआ है। वहीं तीसरा ऑप्शन बोल रहा है कि सिंघुआ विश्वविद्यालय सूची में पहले स्थान पर है। तो ओवरऑल लिस्ट की बात करते हैं, पूरी लिस्ट की, तो इसके अंदर जो सिंघुआ विश्वविद्यालय है एक बार फिर से जो है इसमें पहले स्थान पर रहा है। लगातार तीसरी बार जो है ये इस लिस्ट के अंदर पहली बार रहा है, ठीक है, मतलब टॉप पर रहा है। तो ये आपके तीनों के तीनों ऑप्शन सही है, करेक्ट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी सही है। चलिए थोड़ा सा यहाँ पर मैं एक बार आपको बता देता हूँ डिटेल्स में। मैंने आपको बताया कि भारत के जो है 71 संस्थान इसमें शामिल है, जिसमें यहाँ पर टॉप 50 के अंदर एक जो है शामिल है जिसका नाम है institute Indian Institute of Sciences को आईआईएससी बेंगलोर आप कहते हैं, ठीक है। दूसरे एक यहाँ पर उसके बाद में दूसरे नंबर पर जो यहाँ पर JSS Academy of Higher Education and Research, और तीसरे पर यहाँ पर आईआईटी रोपड़, और चौथे पर है आईआईटी इंदौर। तो ये तो यहाँ पर टॉप आप देख सकते हैं जिनकी रैंकिंग है, ठीक है। इधर ये रैंकिंग रखी है, 42वें नंबर पर है, ये 65वें नंबर पर, ये 68वें नंबर पर, और ये सतासीवें नंबर पर। अब यहाँ पे ओवरऑल हम बात करते हैं तो यहाँ पर इस बार जो है इसमें सबसे ज़्यादा जो यूनिवर्सिटी शामिल हुई है वो किसकी हुई है? जापान की हुई है। कितनी हुई है? 118 संस्थान जापान के शामिल हुए हैं इस साल इसके अंदर, ठीक है। वहीं यहाँ पर अगर बात करते हैं तो इस सूची में शीर्ष दो विश्वविद्यालय लगातार मतलब कि तीसरे वर्ष भी जो है इसमें चीन से हैं और टॉप पर रहे हैं, जिसमें यहाँ पर पहला है सिंघुआ और दूसरा है पेकिंग विश्वविद्यालय। दोनों के दोनों चीन के हैं और लगातार तीसरी बार जो है इस लिस्ट के अंदर टॉप पहले पोजीशन पर रहे हैं, ठीक है, पहले और दूसरी पोजीशन पे। वहीं यहाँ पर अगर बात करते हैं भारत की, तो आपको बता दें कि पूरा जो संस्करण है ये 2022 का, इसके अंदर पूरे एशिया के 31 देश शामिल थे, जिसमें दो छह सौ सोलह जो यूनिवर्सिटीज है उनको शामिल किया गया था, जिसमें से भारत जो है इस रैंकिंग में तीसरे स्थान पर रहा है। कह सकते हो कि इकहत्तर यूनिवर्सिटीज इसके साथ जो है भारत इसमें सबसे अधिक प्रतिनिधित्व करने वाले देशों की सूची में तीसरे स्थान पर रहा है, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखना। 2021 में जब ये रैंकिंग आई थी, 2021 की जो इस लिस्ट आई थी उसके अंदर भारत के केवल यहाँ पर बासठ जो भारतीय संस्थान है वो इसमें शामिल थे और इस बार कितने हो गए हैं? बेहतर हो गए। तो यहाँ पे अच्छी खासी जो है भारत की जो है यहाँ पर ग्रोथ हुई है इसमें, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, अंजलाई पोन्नुसामी जिनका हाल ही 102 वर्ष की आयु में निधन हो गया है, कौन है? तो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर स्वतंत्रता सेनानी। वेरी इंपॉर्टेंट अपडेट है। देखिएगा हाल ही जो है आपने अखबार अगर आप रीड करते हैं, न्यूज़पेपर वगैरह ऑफलाइन वगैरह, तो हर जगह पे यहाँ इनके बारे में आपने देखा होगा। हाल ही यहाँ पर देखिएगा इनका जो है 102 वर्ष की आयु में निधन हो गया है, जिनको आप यहाँ पे फोटो में देख रहे हैं। इनके हाथ में एक पुस्तक भी है जिसमें देखिएगा सुभाष चंद्र बोस की और इनकी यहाँ पर जो है एक प्रिंट हुई है। और यहाँ पर देखिएगा इसका मतलब क्या है, ये एक प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी रही है। और अगर बात करते हैं तो जो यहाँ पर इंडियन नेशनल आर्मी है, इसकी महिला रेजिमेंट जो झांसी की रानी है उसकी ये सिपाही भी रही हैं, ये भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, ठीक है। तो हाल ही हमारे जो प्रधानमंत्री हैं उन्होंने भी यहाँ पर जो है एक ट्वीट में कहा है कि जो I N A की जो उत्कृष्ट सिपाही है मलेशिया की अंजलाई पोन्नुसामी, इनका निधन जो है यहाँ पर अभी हो गया है। और यहाँ देखिएगा इन्होंने कहा है कि हम उनके साहस और भारत की आज़ादी के आंदोलन में उनकी प्रेरक भूमिका को हमेशा याद रखेंगे। तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। एक प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी रही थी ये यहाँ पर, जिनका नाम है अंजलाई पोन्नुसामी, ठीक है। चलिए अगला अपडेट देखते हैं। देश का पहला और एशिया का सबसे बड़ा लिक्विड मिरर टेलीस्कोप किस राज्य में स्थापित किया गया? इंपॉर्टेंट अपडेट, यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होगा उत्तराखंड। देखिएगा देश का पहला, समझिएगा क्वेश्चन बोल रहा है देश का पहला और एशिया का सबसे बड़ा ये लिक्विड मिरर टेलीस्कोप है, जो कि आपका ये उत्तराखंड में स्थापित किया गया है। चलिए देखते हैं इसके बारे में। यहाँ आप देख रहे हैं कुछ इस तरीके से ये लिक्विड मिरर जो है, टेलीस्कोप जो है ये दिखता है, ये पिक्चर उसका। और यहाँ पर देखिएगा इसका उपयोग कहाँ किया जाएगा। इस टेलीस्कोप का उपयोग सितारों, अंतरिक्ष मलबे और उपग्रहों जैसे खगोलीय पिंडों का अध्ययन करने हेतु किया जाएगा। ये आपको ध्यान रखना है। इस टेलीस्कोप के माध्यम से तारों के जो ग्रुप्स हैं और साथ ही जो आकाशीय पिंड है उनकी खोज, आकाशगंगा, बाइनरी स्टार्स, गुरुत्वाकर्षण लेंस प्रणाली समेत अनेक अनसुलझे अंतरिक्ष विषय हैं, उनके शोधों को यहाँ पर जो है आगे बढ़ाया जाएगा। तो इसी वजह से यहाँ पर इसको स्थापित किया गया है। कहाँ पर? उत्तराखंड के अंदर। नेक्स्ट देखिएगा, किस, यहाँ पर थोड़ा सा करेक्ट कर लीजिएगा, यहाँ पर पूछ रहा है कि किस सोशल प्लेटफॉर्म ने लापता बच्चों को खोजने में मदद करने के लिए एक अलर्ट नाम का फीचर इंक्लूड किया है या लॉन्च किया है। तो ये करेक्ट आंसर होगा इंस्टाग्राम। इंस्टाग्राम आप सभी यूज करते हैं मैक्सिमम आज के टाइम में, ठीक है। और आपको यहाँ पर आप चाहे तो देख भी सकते हैं ऐप में इसको। यहाँ अलर्ट नाम से एक अलग से फीचर आपको यहाँ उपलब्ध कराया गया है और इसका मुख्य उद्देश्य क्या है, लापता बच्चों को खोजने में मदद करने के लिए इसको यहाँ पर शुरू किया गया है। किसके द्वारा? इंस्टाग्राम के द्वारा। नेक्स्ट देखिएगा, किस भारतीय अमेरिकी छात्र ने हाल ही में 2022 स्क्रिप्स नेशनल स्पेलिंग बी में पहली बार ये स्पेल ऑफ मुकाबले में खिताब जीता है? तो यहाँ हरिनी लोगन यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। बस इतना सा ध्यान रख लेना है, हरिनी लोगन, ठीक है। उसके बाद में देखिए अगला अपडेट है, भारत और किस देश के बीच में हाल ही में ये तीसरी पैसेंजर ट्रेन जिसका नाम है मिताली मिताली एक्सप्रेस, इसको हरी झंडी दिखाई गई है। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बांग्लादेश। वेरी इंपॉर्टेंट अपडेट है, आपसे डायरेक्टली पूछ लिया जाएगा कि मिताली एक्सप्रेस किन दो देशों के बीच में शुरू की गई है, तो भारत और बांग्लादेश नाम आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर देशों का नाम तो इजी है याद रखना, लेकिन जो प्रथम और जो अंतिम स्टेशन है वो भी यहाँ पे पूछ लिया जाता है ऐसे क्वेश्चंस में, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है कहाँ से, भारत के अंदर ये ट्रेन उत्तर बंगाल के न्यू जलपाईगुड़ी से, कहाँ से, न्यू जलपाईगुड़ी से। ये एक तो ये भारत का स्टेशन है जहाँ से शुरू होएगी और कहाँ तक जाएगी, जो यहाँ पर बांग्लादेश का जो ढाका का जो छावनी स्टेशन, ठीक है, ढाका छावनी रेलवे स्टेशन, अंतिम स्टेशन इसका ये है, कहाँ पर, बांग्लादेश के अंदर। ये दोनों नाम आपको ध्यान रखने हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें इंपॉर्टेंट थी यहाँ पर। और यहाँ पर देखिएगा इसी के साथ जहाँ पर दोनों देशों के बीच में द्विपक्षीय संबंधों में मजबूत होने के साथ साथ ही जो बंगाल बिहार में जो पर्यटन है वो भी यहाँ पर बढ़ेगा इससे। उसके बाद में अगला अपडेट है, हाल ही वैज्ञानिकों ने 4500 साल पुराने विश्व के सबसे बड़े पौधे की खोज किस देश में की है? तो ये पाया गया है ऑस्ट्रेलिया के समुद्र में। देखिएगा यहाँ पर समझ में आ रहा है, क्वेश्चन बोल रहा है कि 4500 यानी कि 4500 साल पुराना ये विश्व का सबसे बड़ा पौधा है और सबसे पुराना पौधा है जिसको हाल ही में खोजा गया है। कहाँ पर पाया गया है? ऑस्ट्रेलिया के यहाँ पर समुद्र में। ये आप देख रहे हैं कुछ इस तरीके से, ये देखिएगा, यहाँ पर अब तक का पाया गया, खोजा गया सबसे पुराना जो है ये पौधे है और ये घास के फॉर्म में, लचीली समुद्री घास के फॉर्म में जो है ये उपलब्ध है, जो कि कितना फैला हुआ है, लगभग 180 किलोमीटर तक फैला हुआ है। ये कितना, 180 किलोमीटर तक फैला हुआ है। और यहाँ पर अब तक ये पृथ्वी पर सबसे बड़े पौधे के रूप में जो है इसको मतलब कि वर्गीकृत किया गया है। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। उसके बाद में देखिएगा अगला अपडेट है, विश्व में सबसे अधिक वेतन पाने वाले सीईओ की फॉर्च्यून दो फॉर्च्यून 500 लिस्ट में कौन शीर्ष पर है? तो ये देखिएगा फॉर्च्यून द्वारा एक जो टॉप 500 सीईओ जो हैं उनकी लिस्ट जारी की गई थी, जिसमें जो एलोन मस्क है ये इसमें टॉप पर रहे हैं। कौन है? एलोन मस्क, जो कि टेस्ला कंपनी का नाम सुना होगा, उसी के मालिक हैं। इसके बाद में देखिएगा अगला अपडेट है अपना, किस राज्य सरकार ने A C B one four four zero zero नामक एक एप्लीकेशन को लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया गया है आंध्र प्रदेश के द्वारा। किसके द्वारा? आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। डी वाला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर। फिर देखिएगा अगला अपडेट देखते हैं, डाक विभाग ने पहली बार किस राज्य में एक पायलट प्रोजेक्ट के हिस्से के रूप में ड्रोन का उपयोग करते हुए डाक को वितरित किया है? तो समझ में आया, ये पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर जो है, जो भारतीय डाक विभाग है उसने हाल ही ड्रोन के उपयोग करके डाक का वितरण किया है। और ये कहाँ पर किया है? ये किया है गुजरात के अंदर। देखिएगा ये पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर अभी शुरू किया गया है, इन फ्यूचर ये जो है नॉर्मली हो जाएगा धीरे धीरे। ठीक है, तो ड्रोन से जो है डाक वितरित की जाएगी आने वाले समय में। नेक्स्ट देखिएगा, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिएगा, कुछ कथन हैं, देखते हैं कौन सा सही है। देखिएगा पहला बोल रहा है कि प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, जिसका शॉर्ट में आप कहते हैं P M J J B Y, इसके प्रीमियम दर को तीन सौ तीस रुपए से संशोधित करके कितना कर दिया है, चार सौ छत्तीस रुपए प्रति वर्ष कर दिया। बिल्कुल सही है पहला ऑप्शन आपका। जो इसके पहले आपको जो तीन सौ तीस रुपए देने पड़ते थे साल के, अब आपको देने पड़ेंगे कितने, चार सौ छत्तीस रुपए। किसके लिए? जो प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना स्कीम अगर आपने प्रीमियम जो पॉलिसी है वो अगर आपने ले रखी है तो। दूसरा ऑप्शन बोल रहा है कि प्रधानमंत्री जी प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, इसका शॉर्ट फॉर्म है P M S B Y, इसके प्रीमियम दर को बारह रुपये से बढ़ाकर बीस रुपये प्रति वर्ष कर दिया गया है। तो ये भी बढ़ा दिया गया है। अगर आपने जो यहाँ पर P M S B Y policy ले रखी है, जिसके लिए आप पहले बारह रुपये सालाना देते थे, तो अब आपको यहाँ पर बीस रुपये सालाना जो है यहाँ पर देना पड़ेगा। तो ये दोनों यहाँ पर सही है ऑप्शन आपके, करेक्ट आंसर होगा उपरोक्त दोनों सही है। चलिए अगला, अब आज की जो क्विज है इसकी बात कर लेते हैं। क्वेश्चन है आपके सामने, विश्व मेट्रोलॉजी या माप विज्ञान दिवस निम्न में से किस दिन को मनाया जाता है? ये आपसे यहाँ पर पूछा गया है। ठीक है, जो भी करेक्ट आंसर है कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। सो गाइस ये थी आज की करंट अफेयर्स। I hope आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। आज की इस वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।